आइए स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट जिसमें हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को देख रहे होंगे। स्टार्ट करते हैं अपने न्यूमेरिकल नंबर वन से। A battery has an EMF of 12.8 volt and supplies a current of 3.2 amperes. What is the resistance of the circuit? हमारे पास एक गिवन वोल्टेज यानी कि ई एम एफ उसकी गिवन है, इसके अलावा करंट गिवन है, आपने रेजिस्टेंस को फाइंड करना है। And how many coulombs leave the battery in five minute, और हमारे पास हमने इसमें ये फाइंड करना है कि हमारे पास कितने नंबर ऑफ चार्जेस जो हैं फाइव मिनट्स में लीव करते हैं। देखें हमारे पास जो गिवन है ई ई एम एफ जो है वो हमारे पास ई है 12.8 वोल्ट और हमारे पास जो करंट है इसमें आई वो है इक्वल टू 3.2 एम्पेयर्स। हमने इसमें रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट को फाइंड करना है, आर को हमने इसमें फाइंड करना है और आपको इसका फार्मूला पता है E is equal to I R या V is equal to I R। तो यहाँ से मैं आर अगर फाइंड करना चाहूँ तो R is equal to E over I हो जाएगा। ई की वैल्यू मैं इसके अंदर पुट करता हूँ 12.8, जबकि आई है मेरे पास 3.2, और अगर मैं 12.8 को 3.2 से डिवाइड करूँ तो मेरे पास आता है 4 ओहम्स। हमारे पास रेजिस्टेंस हमने इसकी फाइंड कर ली, दैट इज़ 4 ओहम्स। अब इसके बाद हमारे पास इसका दूसरा पार्ट है, उसमें कह रहा है how many coulombs leave the battery in 5 minute, यानी कि हमारे पास इसने टाइम दे दिया है एंड टाइम जो है हमारे पास कितना है 5 मिनट्स। 5 मिनट्स का मतलब है हमारे पास सेकंड्स कितने हैं 5 इंटू सिक्सटी, यानी कि हमारे पास 300 सेकेंड है। हमें time in terms of second चाहिए होता है। हमने इसमें क्या फाइंड करना है, क्यू इसमें फाइंड करना है और इसमें आपको करंट का फार्मूला पता है कि हमारे पास करंट का फार्मूला है I is equal to Q over T, या कि delta Q over delta T भी हम इसको लिख सकते हैं। Change in charges over change in time. हमारे पास हमने चेंज इन चार्जेस को फाइंड करना है, टाइम हमारे पास 300 सेकेंड और करंट हमारे पास ऑलरेडी 3.2 एम्पेयर गिवन है। तो अगर मैं यहाँ से चार्ज को निकालना चाहूँ या डेल्टा क्यू को निकालना चाहूँ तो वो क्या होगा, I into T, Q is equal to I T। बड़ा कॉमन सा फार्मूला है। आई की वैल्यू हम पुट कर देंगे 3.2, जबकि हमारे पास जो इसमें टाइम है वो 5 मिनट था, वो इक्विवेलेंट होगा 300 सेकेंड के। तो 300 को मैं 3.2 से जब मल्टीप्लाई करता हूँ, 300 मल्टीप्लाई बाय 3.2, तो ये मेरे पास आता है 960 कूलम्स। ठीक है जी, हमारे पास 960 कूलम्स आ जाता है, यानी कि इतने नंबर ऑफ चार्जेस जो है हमारे पास उस सरफेस में से निकल रहे होंगे। तो यूँ आपने देखा कि अगर आपके पास गिवन वोल्टेज और इसके अलावा करंट हो तो आप रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं, और अगर आपके पास टाइम गिवन हो और करंट गिवन हो तो आप इजीली इसके चार्जेस फाइंड कर सकते हैं by using I is equal to Q over T से।